हाई गाईज विल्कम बैग माई यूटूब चैनल अमिदुल ओफिसल ब्लोक में आपका एक बार फिर स्वागत है तो गाईज इस समय हम लोग जो है सारदा नदी के किनारे जा रहे हैं रास्ता बहुत खराब है पैदल जाना पड़ रहा है आप लोगों को लिए मैं वीडिय के सक्षच कि हमारी चैनल को सब्सक्राइब ज्रूर करें तो गाई जैसा कि आप देख रहे हैं यह जो है रास्ता खराब फूरा मआ गाड़ी से जाने पारें पैदल जा रहे हैं में में तो अभी हम लोग बस आगे पहुंच रहे हैंOM पइदल पईदल चलने हम लोग जो है और और सारणा नदी के किनारे 하ес पहुंचेंगे सार आड़ी जो हैं टछान कर तरही है हम आपको बस दिखाना चाहते हैं वीडियो बनाके किस हिसाब से सारणा नदी जो काटान कर रही हो कितना बाढ़का पानी आ रहा है तो आप वीडियो में लेख रहे हुए दूर से आपको दिखाई पड़ रही होगी नदी वो बह रही है कितना साफ पानी दिख रहा है चारो तरब जो है पानी ही है और हम लोग बस उसके करीब पहुंचने बाले हैं बस तो गाली यहां पर नहीं आ पा रही है इसलिए हम लोग पाइदल ही जा रहा है सारदा नदी के किनारे और मेरे सामने आप देख रहा होगा वीडियो में तो हम लोग बस सारदा नदी के करीम में पहुंचने वाले को बहुत थग आ पैदा चलते हुए धूब बहुत तेज है जैसा कि आप देख सकते हैं यह सारदा नदी बहुत थोब है हाला कि आपको मैं दिखाऊं यह देखिए हैं हम है पहले ठक गए हैं मेरे भाई बहुत ज्यादा धुप है तो आइस फाइनली हम लोग जो है सार्वा नदी के किनारे आ गए हैं आप हमाले इदर देख सकते हैं यह सार्वा नदी बहुत तेज पीड में इसकी धार है जैसा कि सामने जो आपको जंगल दिख रहा है पहले यह सारदा नदी जो है उस जंगल के पास में बहर रही थी लेकिन जो है ये वहां से कटान करते हुई यहां पर आ गई है लगबक यह कटान करते हुए कि कितना दूरी हो गए कटान करते हुए 10 km 10 km 10 km इधर आ गई है तो गाई जैसा कि आप देख रहे हैं इम्रान भाई बता रहा है कि 10 km कटान करते हुए यहां पर आ गई है किनारे और कितनी स्पीड धार है मैं आपको दिखाऊं करीब से मैं दिखाऊं आपको और 10 km के अंदर जो सेकड़ो गाहूं थे वो भी काड़ कितनी धार तेज है करीब से…"दे कुर्स आपको मैं दिखाऊं। आपको तक जहां तक आपकी नदर जा रहा है कि अपर एपनी ही पानीहे सारदा नदी से कैई नहर निकली है हमारा हर्दूइ बाबन की यहेसी सारदा नदी निकली से निकली है। उसमें भी बहुत जड़ पानी है ये सारदा नदी है इसी नदी से जो है कई इस नदी से कई जो है नहर निकली है हमारी जो है हर्दोई बावन की जो नहर है वो इसी सारदा नदी से निकली है उसमें भी बहुत जड़ा पानी है और जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे भाई साप में है और ये भाई हमा पानी जैसा की आप द्थार है बहोट तेज धार है उसी तेज़ धारा में ये पानी इसका बहरा है गाई्ज जैसा कि आप देख रहा है मैं इसका और अपको दिखाऊ तो बहुत तेज जो है इसकी धार है चारो तरब ह्याई फीड में जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैंこれ er only चारो तरब जो है यह खेत खेतों का किटान कर रही है धार जाया चारों तरब पानी है आदा लिभ्रिटोंप दिता ह। जानिधी के यह तक पहुंची है गाउं भी बस रहे थे और गाव और चुकी यहां पर जो है पहले नाओ के द्वारा लोग बहां जाया करते थे लेकिन जो है अब वो नाओ और सब हट गई यहां से चुकी कटान जाजा बढ़के आए इसलिए आप जहां तक नजर आप दोड़ा रहे हैं बहां तक आपको जो है यह सारदा नदी ही कि द्वार अविश्यर दिखाय वह तक बढ़ थेर का कटान हो रहा है जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं आप जेख सकते हैं कि बहां से आने के वान जो है यह इसा कटा करके फिर ऐस से हो गई है आप जैसा की वीडियो देख सकते हैं इस वीडियो दिखाओ लिए ना वो सामने खरिया यह गन्ना जैसा खरिया वहां तक खेथ थे यह सारे हमारे तो सब कार दी हाई संकर धुरूप अब यह स्पीड में दिखाई पानी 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 की स्पीड बहुत है जैसा कि आप आपको आमने दिखाया कि यह सादा नदी है और यहां से बहुत तेजी से इसमें धार चल रही है बहुत तेजी से कटान हो रहा है बड़ा मेहनत से लोग वीडियो बनाते हैं पानी बहुत ज़्यादा जूते देशकते हैं पूरे खराब हो गया है अगर आपको हमारा यह वीडियो हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और सब्सक्राइब जरू करें अगर आपको हमारा यह लेजर हैं अगर रहा है